हेलो दोस्तों, मैं हूं yogesh gupta और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे royal enfield classic 350 के डार्क स्टेल्थ ब्लैक वेरिएंट के बारे में। classic 350 के डार्क सीरीज में ये आता है। इसमें आपको दो कलर मिलते हैं, एक होता है आपका गन मेटल ग्रे और ये जो दूसरा कलर आप सामने देख रहे हैं ये आपका डार्क स्टेल्थ ब्लैक। इसके ऊपर एक वेरिएंट और आता है जिसको हम क्रोम सीरीज बोलते हैं। इस पर्टिकुलर वेरिएंट की बात करें तो इसकी प्राइस पड़ती है 2.21 लाख एक्स शोरूम और जाती है 2.42 लाख ऑन रोड ग्वालियर में। स्टेट टू स्टेट थोड़े बहुत प्राइसेस वेरी होते हैं। आज की इस वीडियो में इसी बाइक का कंप्लीट वॉक अराउंड करेंगे और इसके फीचर और स्पेसिफिकेशन के बारे में जानेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि अगर आप 2.5 लाख रुपए लगा रहे हैं तो ये क्रूजर बाइक आपको कंसिडर करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। शुरुआत करते हैं इसके लाइट सेटअप से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ना आपको हेलोजन का लाइट सेटअप देखने को मिलता है और इस पूरी गाड़ी में आपको केवल यहीं पे थोड़ा सा क्रोम का पार्ट देखने को मिलेगा, जो ये कैप सी पहना रखी है जो काफ़ी बढ़िया लगती है, लुक्स को इन्हांस करती है। दो पायलट लैंप आपको ऑफर किए जाते हैं। नंबर प्लेट की आपको यहाँ पे पोजिशनिंग देखने को मिलेगी। इंडिकेटर की बात करें तो यहाँ पे आपको हेलोजन में इंडिकेटर है और उसके पीछे ब्लैक कलर का कंप्लीट दिया हुआ है, कोई भी क्रोम का यूज नहीं किया गया दोस्तों। फ्रंट सस्पेंशन की बात करें तो 41 mm का फ्रंट सस्पेंशन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और ट्रेवल डिस्टेंस है 130 mm का। बाकी टायर्स का आप देखिए लुक काफ़ी बढ़िया लग रहा है। स्टिकरिंग के साथ आपको यहाँ पे ट्यूबलेस टायर्स देखने को मिलते हैं। फ्रंट डिस्क की बात करी जाए तो 300 mm की फ्रंट में आपको डिस्क देखने को मिलती है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे देखिए बाइब्रे के कैलिपर्स मिलते हैं जो कि डुअल पिस्टन कैलिपर्स हैं। टायर के साइज की बात करें तो 190 19 इंचेस के आपको यहाँ पे ट्यूबलेस रेडियल टायर्स ऑफर किए जाते हैं। बाकी जो फ्रंट का मडगार्ड है कंप्लीट स्टील का आपको फ्रंट का मडगार्ड देखने को मिलता है दोस्तों। वहीं रियर में आ जाएंगे तो रियर में भी आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको 270 mm की डिस्क है। साथ ही साथ इधर भी बाइब्रे के कैलिपर्स हैं, सिंगल पिस्टन कैलिपर्स आपको ऑफर किए जाते हैं। रियर में अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे भी आपको मैट ब्लैक फिनिश में अलॉयज देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे भी आपको बहुत बढ़िया से रेड स्ट्रिप लगा के दी गई है जो इसके लुक्स को काफ़ी इन्हांस कर देती है। टायर के साइज की बात करें तो 120 80 और 18 इंचेस के आपको यहाँ पे भी ट्यूबलेस रेडियल टायर्स आप देख सकते हैं आपको ऑफर किए जाते हैं। रियर सस्पेंशन आपको यहाँ पे ट्विन ट्यूब इमल्सन सस्पेंशन देखने को मिलता है जो कि आपका 6 वे एडजस्टेबल है। कंप्लीट बाइक आपकी देखो आपको यहाँ पे ना मैट ब्लैक फिनिश में देखने को मिलती है, लुक्स बहुत बढ़िया लगते हैं। royal enfield की यहाँ पे आपको स्टिकरिंग मिलेगी। साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको पैडिंग भी देखने को मिलती है जो इसकी लुक्स को तो इन्हांस करती ही है, साथ ही साथ पेंट प्रोटेक्शन का भी काम करती है। टैंक की बात करी जाए तो यहाँ पे आपको 13 लीटर के टैंक कैपेसिटी देखने को मिलती है। साथ ही साथ उसके ऊपर भी आप रेड स्ट्राइप्स देख पाएंगे जिसकी वजह से ना लुक्स बहुत अच्छे हो जाते हैं। और अगर वहीं आप साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको इंजन भी कंप्लीट मैट ब्लैक फिनिश में देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको 349 cc का सिंगल सिलेंडर 4 स्ट्रोक एयर और ऑयल कूल्ड इंजन देखने को मिलता है जो ऑलमोस्ट 22.2 bhp की पावर और 27 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है। माइलेज की बात करें तो 36 kmpl का माइलेज कंपनी क्लेम करती है। और ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको लंबा सा साइलेंसर आपको देखने को मिलता है, वो भी आपका कंप्लीट यहाँ पे मैट ब्लैक फिनिश में ऑफर किया जाता है। और कैटलिक कन्वर्टर भी आप देखो सब कुछ यहाँ पे आपको मैट ब्लैक फिनिश में करके दिया है। ये रहे आपके ब्रेक पैडल जो आपको साथ में रबड़ाइज्ड कुशन देखने को मिलता है और इसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रेक फ्लूइड की पोजीशन है और चेसी वगैरह आप देख लीजिए कंप्लीट आपको यहाँ पे ट्यूबलर चेसी देखने को मिलती है। classic 350 की आपको स्टिकरिंग देखने को मिलेगी और अगर आप साइड से देखेंगे तो कुछ इस तरह की साइड प्रोफाइल आपको यहाँ पे ऑफर करी जाती है दोस्तों। रियर प्रोफाइल की बात करी जाए तो आपको यहाँ पे टेल लाइट कंप्लीट हेलोजन में देखने को मिलती है। इंडिकेटर वगैरह भी सब कुछ हेलोजन में है। थोड़ा सा क्रोम का यूज आप यहाँ पे पीछे देख पा रहे होंगे। royal enfield की स्टिकरिंग है और जो रियर का आपका ये मडगार्ड है ये सारा भी आपका मेटल में है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे पिलियन के लिए बैक रेस्ट भी देखने को मिलता है। साइड सेफ्टी की बात करी जाए तो आपको देखिए यहाँ पे साइड गार्ड देखने को मिलता है। लेडीज के लिए फुट रेस्ट है, बाकी जेंट्स के लिए भी फुट रेस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको सेंटर स्टैंड ऑफर किया जाता है, ये भी कंप्लीट ब्लैक में, साइड स्टैंड भी कंप्लीट ब्लैक में। जो गियर लीवर है यहाँ पे भी आपको देख लो कंप्लीट ब्लैक में देखने को मिलता है दोस्तों। और ये रही आपकी कंप्लीट साइड प्रोफाइल। 805 mm की सीट हाइट आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, ठीक है। बाकी टैंक की बात करें तो 13 लीटर की टैंक कैपेसिटी है। Up to E20 fuel support करता है। BS6 phase 2 norms के साथ ये बाइक आपको देखने को मिलती है। इग्निशन स्विच की पोजीशन देख लीजिए। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपका यहाँ पे सेमी डिजिटल है, मतलब एनालॉग और डिजिटल दोनों फॉर्म में आपको देखने को मिलता है। एक में आपको स्पीडोमीटर है और एक में आपका बाकी स्पीड हो गया, डिस्टेंस टू एम्प्टी हो गया, सब कुछ दिखाता है। हैंडल बार की बात करी जाए तो यहाँ पे आपको देखो सिंगल ट्यूबुलर ब्लैक कलर में हैंडल बार देखने को मिलता है। और इधर देखेंगे तो आपका ये हाई बीम, लो बीम और पास का स्विच, ये रहा इंडिकेटर, ये रहा हॉर्न। बाकी ये देख सकते हैं लीवर्स वगैरह आपके काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के हैं। इग्निशन स्विच और किल स्विच आपका यहाँ पे देखने को मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको हैजार्ड का लाइट भी ऑप्शन ऑफर किया जाता है दोस्तों। बाकी बार की क्वालिटी, हैंडल की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। राउंड मिरर आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं और कोई भी क्रोम का यूज़ मिरर के पीछे आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है गाइस। बात कर ली जाए इसके सीट्स की तो आप देख सकते हैं स्प्लिट सीट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं और काफ़ी सॉफ्ट और कुशनेबल सीट्स हैं। 805 mm की हाइट होने की वजह से हर कोई इस पर बड़े आराम से चला सकता है बिना टेंशन के। और पीछे पिलियन के लिए बैक रेस्ट तो आप देख ही रहे हैं, आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप ध्यान देंगे तो आपको देखो केवल फ्रंट में थोड़ा सा क्रोम है और टेल लाइट में आपको थोड़ा सा क्रोम है, बाकी कहीं पे भी आपको क्रोम का यूज़ देखने को नहीं मिलता है गाइस। थोड़ी डायमेंशन वगैरह की बात कर ली जाए तो देखो सबसे पहले तो 805 mm की सीट हाइट ऑलरेडी बता चुका हूँ। 2110 mm की पूरी लेंथ है, ग्राउंड क्लियरेंस 160 mm का है। व्हील बेस की बात करी जाए तो 1390 mm का व्हील बेस है और वजन आपका लगभग लगभग 200 किलो टच करता है दोस्तों। कंपनी इस बाइक पे 3 साल या 30,000 किलोमीटर तक की वारंटी प्रोवाइड करती है गाइस, ठीक है। तो इस बाइक के बारे में आपकी जो भी राय है प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। मैं आपको शोरूम का नंबर दे दूंगा, आप चाहे तो वहाँ से टेस्ट ड्राइव वगैरह भी ले सकते हैं। मुझे तो बाइक पर्सनली बहुत पसंद आती है, आपकी क्या राय है प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। खासतौर पे ये जो कलर है ना, आउटस्टैंडिंग कलर है, रेड स्ट्राइप्स वगैरह इस पर काफ़ी जच रही हैं दोस्तों। तो चलिए उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।